आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं एडवोकेट Priyank Dhimole आज की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं इंडियन सक्सेशन एक्ट, भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम के सेक्शन 372 के बारे में, जो कि बात करता है कि जब परिवार में किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उस मृत व्यक्ति के वारिस अर्थात लीगल हेयर्स किस प्रकार उस मृत व्यक्ति के बैंक अकाउंट के पैसे, उसके शेयर्स, डिवेंचर्स आदि को प्राप्त कर सकते हैं। आसान भाषा में समझाने का प्रयास करूं तो आपके सामने एक इमेज है यहाँ पर, इसमें माता पिता हैं और तीन बच्चे हैं। अब मान लीजिए पिता की मृत्यु हो जाती है। अब इस पिता के बैंक अकाउंट में जितने भी पैसे थे उन्हें प्राप्त करने के लिए ये माता और तीनों बच्चे क्या है, बैंक जाते हैं। तो बैंक इनसे कह सकती है कि आप पहले Succession Certificate अर्थात उत्तराधिकार प्रमाण पत्र लेकर आइए, तभी आपको इस मृत व्यक्ति के अकाउंट के पैसे मिल पाएंगे। तो ऐसी स्थिति में इन चारों को क्या है, Succession Certificate अर्थात उत्तराधिकार प्रमाण पत्र पेश करना होगा बैंक में। Succession Certificate क्या है, यह अधिकार देता है कि जो मृत व्यक्ति है उसके अकाउंट में जितने भी पैसे हैं या फिक्स्ड डिपॉजिट है या शेयर्स हैं, ये सभी चीजें किन लोगों को मिलेंगी यह डिसाइड करता है Succession Certificate. अब ये Succession Certificate अर्थात उत्तराधिकार प्रमाण पत्र मिलता कहां से है? यह मिलता है कोर्ट से। Succession Certificate प्राप्त करने के लिए आपको कोर्ट में जाना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं कि प्रोसेस क्या है कि कैसे कोर्ट से उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त किया जाता है। देखिए, स्टार्ट करने से पहले हमारे सामने दो चीजें हैं। पहला तो ये कि यदि व्यक्ति की मृत्यु हुई है और उसने अपने बैंक अकाउंट में या शेयर्स में इन सभी को या इनमें से किसी एक को नॉमिनी बनाया है तो तो वहां पे कोई इशू नहीं है, बैंक पैसे सीधा उस नॉमिनी को दे देगी। लेकिन शर्त यह है कि शेयर्स की या बैंक अकाउंट में जो पैसे हैं वो पांच लाख रुपए से नीचे हैं या पांच लाख हैं तो ही बैंक डायरेक्टली नॉमिनी को वो पैसे देगी। यदि खाते में पांच लाख रुपए से ज्यादा पैसे हैं, एक रुपए भी ज्यादा है, तो फिर बैंक वहां पर क्या है, Succession Certificate की डिमांड करती है, भले ही नॉमिनी क्यों ना बनाया गया हो। खैर, अलग-अलग बैंकों की अलग-अलग पॉलिसी रहती है, तो आप जिस बैंक में क्लेम कर रहे हैं पैसे उसकी पॉलिसीज पढ़ लीजिएगा। अब दूसरी स्थिति क्या आती है कि इस मृत व्यक्ति ने क्या है, किसी को नॉमिनी नहीं बनाया है इनमें से, या फिर नॉमिनी बनाया है लेकिन इनमें विवाद है। जैसे पिता की मृत्यु हो गई और नॉमिनी कौन था, ये बेटा था। अब इसने क्या है, मिलजुल कर फर्जीवाड़ा करके नॉमिनी बन गया यहाँ पर, इनको पता ही नहीं है, जबकि पिता की देखरेख यही कर रहे थे, ये पता नहीं कहां से नॉमिनी बन गया। तो इस प्रकार का कोई विवाद है, फिर भले ही कितनी भी राशि हो बैंक अकाउंट में, बैंक वहां पर यही बोलेगी कि आप सभी के बीच विवाद है, आप उत्तराधिकार प्रमाण पत्र लेकर आइए तो ही आपको बैंक अकाउंट के पैसे मिलेंगे। तो बहुत सी स्थितियां बन सकती हैं। तो हम यहां पर पहली स्थिति न लेकर दूसरी स्थिति लेते हैं, क्योंकि पहली स्थिति तो बड़ी आसान है कि यदि नॉमिनी बनाया है और राशि पांच लाख रुपए से नीचे है और वहां पर कोई विवाद नहीं है तो वो तो इजी क्लेम हो जाएगा, वहां पर वैसे ही पैसे मिल जाएंगे।
हम लेके चलते हैं सेकेंड सिचुएशन, जहां पर नॉमिनी भी बना दिया गया है, लेकिन उत्तराधिकारियों के बीच अर्थात जो लीगल हेयर्स हैं इनके बीच क्या है, विवाद है। लड़की कह रही है मैंने इलाज करवाया था, मुझे मिलने चाहिए पैसे। लड़का बोल रहा है मैंने देख रेख की थी उनकी, मुझे पैसे मिलने चाहिए। माँ कह रही है मैं तो पत्नी हूँ, मेरा हिस्सा कहाँ जाएगा। और बाजी कोई और ही मार लेता है यहाँ पर। तो ऐसी स्थिति में क्या हो सकता है, आइए ये देखते हैं। अब यहाँ पर मान लीजिए कि इन तीनों के मध्य कोई विवाद नहीं है, माँ, बड़ा बेटा और बेटी। विवाद है इस छोटे बेटे के साथ। ये क्या है, पिताजी के बैंक अकाउंट में नॉमिनी बन गया, ये अलग रह रहा था, जबकि देखभाल ये दोनों बच्चे ही किया करते थे। तो अब इनकी समझ में नहीं आ रहा कि जब पिताजी हमारे पास थे, उनके बैंक का लेन देन भी हम करवाया करते थे, तो फिर ये भाई साहब कहाँ से नॉमिनी बन गए। और जैसे ही पिता की मृत्यु हुई, ये बैंक चले गए क्लेम करने के लिए कि मैं नॉमिनी हूँ, उनके बैंक अकाउंट के पैसे मुझे दिए जाएं। तो अब ऐसी स्थिति में तीनों क्या कर सकते हैं, माता और दोनों बच्चे। जब तीसरा बच्चा ऐसे पैसे हड़पने के लिए लगा हो तो ये क्या कर सकते हैं, आइए देखते हैं। तो ये सबसे पहले जाएंगे क्या है, एडवोकेट के पास। अब मैं एडवोकेट हूं, ये आया मेरे पास कि सर ऐसी ऐसी घटना हो गई है, सेवा हमने की, सब कुछ हमने किया, और ये छोटा भाई पता नहीं कहां से नॉमिनी बन गया अकाउंट का। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले भेजेंगे एक लीगल नोटिस। किसे भेजेंगे, बैंक को भेजेंगे कि बैंक वालों वहीं के वहीं रुक जाओ, जो करने वाले हो उसे रोक दो, क्योंकि पार्टीज के बीच विवाद है। पार्टीज कौन है भाई, उस मृत व्यक्ति के उत्तराधिकारी हैं। जीवन भर की जमा पूंजी सबको मिलेगी बराबर, किसी एक को नहीं मिल सकती। विवाद नहीं होता तो कोई बात ही नहीं थी। सूचना पत्र रजिस्टर्ड एडी डाक से, प्रेषक हो गया क्या है, एडवोकेट। और किसकी ओर से आप ये नोटिस भेज रहे हैं, तो यहाँ पे आपकी पार्टी का नाम। ये कौन हो गया, सूचनाकर्ता, जो सूचना भेज रहा है। अब किसे भेज रहा है, विरुद्ध में, तो प्रति अर्थात बैंक का नाम आ जाएगा यहां पर, जिस बैंक को आप नोटिस भेज रहे हैं। ये कौन हो गया, सूचना ग्रहीता, जो सूचना को क्या है, ग्रहण कर रहा है। मेरे उपरोक्त पक्षकार सूचनाकर्ता द्वारा अधिकृत एवं निर्देशित होकर मैं आप सूचना ग्रहीता को निम्नलिखित सूचना पत्र प्रेषित करता हूं, तदनुसार आप सूचित हों। यह कि सूचनाकर्ता, सूचनाकर्ता कौन था, ये था। तो सूचनाकर्ता के पिता अजय का बैंक खाता क्रमांक ये है, जो कि आपके बैंक में स्थित है, जिसमें सूचनाकर्ता को प्राप्त जानकारी के अनुसार पांच लाख सतहत्तर हजार पांच सौ सड़सठ रुपए लगभग जमा चले आ रहे हैं। सीधी पॉइंट टू पॉइंट बात करनी है कि सूचनाकर्ता जो था उसके पिता का आपके बैंक में क्या है, अकाउंट है और उसमें इतने पैसे हैं। यह कि उपरोक्त खाता धारक की मृत्यु दिनांक एक तीन दो हजार तेईस को वृद्धावस्था एवं बीमारी की वजह से शासकीय अस्पताल अरेरा हिल्स में हो गई है। व्यक्ति का खाता है, अब जिसका खाता था उसकी मृत्यु हो गई है इस तारीख को। यह कि सूचनाकर्ता को ज्ञात हुआ है कि उक्त खाता धारक के छोटे पुत्र श्रीधर दुबे द्वारा अपने आप को उनका नॉमिनी धोखे में रखकर नियुक्त करा लिया गया था और उक्त अवैध व असत्य प्रविष्टि के आधार पर वह उक्त राशि प्राप्त करना चाह रहा है। अब सवाल यह आता है कि हम नोटिस क्यों भेज रहे हैं बैंक को? हम इसलिए भेज रहे हैं क्योंकि ये छोटा बेटा क्या है, धोखे से नॉमिनी बन गया है और ऐसी असत्य और अवैध प्रविष्टि के आधार पर वह क्या है, राशि प्राप्त करना चाह रहा है जो कि बैंक अकाउंट में है। तो इस व्यक्ति को रोकने के लिए जिससे ये राशि प्राप्त ना कर सके, बैंक जो भी प्रोसेस कर रही है वहीं पर रोक दे। इसीलिए ही हम ये लीगल नोटिस भेज रहे हैं। नहीं तो जब तक आप कोर्ट पहुंचेंगे एडवोकेट से बात करके, मैटर तैयार होगा पूरा, एप्लीकेशन तैयार होगी, आप डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे करेंगे, महीना भर लग जाएगा इस सब में। भाई डेथ सर्टिफिकेट लेके आओगे आप, दूसरे डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे करोगे, पता चला पिताजी ने पता नहीं कहाँ रख दिए, मिल ही नहीं रहे हैं, तो उनको इकट्ठा करने में ही आपको पंद्रह बीस दिन या एक महीने निकल जाएगा। और पता चला कि इतने समय में ये छोटा बेटा बैंक पहुंचकर पिताजी के खाते के पूरे पैसे लेके चंपत हो गया, क्योंकि ये नॉमिनी बना बैठा है छल कपट करके, धोखा करके। तो ऐसा ना हो, इसलिए हम बैंक को ये लीगल नोटिस भेज रहे हैं कि इस व्यक्ति को बिल्कुल भी पैसे ना दिए जाएं, क्योंकि यहाँ पे उत्तराधिकारियों के बीच विवाद हो गया है। उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जब तक नहीं आता, जब तक पूरी कार्रवाई रोक दी जाए। फोर्थ, यह कि उक्त मृत खाता धारक के सूचनाकर्ता सहित अन्य विधिक वारिस हैं, पत्नी एवं अन्य संतानें भी हैं, जो कि उक्त राशि प्राप्त कर पाने के विधिक अधिकारी हैं। भैया बच्चे हैं उनके, उनको भी तो मिलना चाहिए। जीवन भर की कमाई पिताजी की सिर्फ एक बेटे को कैसे मिल सकती है? पत्नी कहाँ जाएगी, अन्य संतानें कहाँ जाएंगी? फोर्थ पैरा में यह बता दिया। चूंकि उक्त कथित नॉमिनी उक्त राशि अकेले ही हड़पना चाहता है और अपनी वृद्ध माता आरती को भी कोई अंश भाग नहीं देना चाहता है, तब विवाद की स्थिति में उक्त राशि न्यायालय द्वारा जारी उत्तराधिकार प्रमाण पत्र के आधार पर ही दी जाना न्यायोचित होगा। सूचनाकर्ता एवं अन्य विधिक वारिस द्वारा इस संबंध में न्यायालय में कार्रवाई शीघ्र की जाना प्रस्तावित है। तो मतलब कि राशि अकेले हड़पना चाह रहा है ये, वृद्ध माता भी हैं, उनको भी कुछ नहीं देना चाहता, विवाद की स्थिति है, इसलिए कोर्ट अर्थात न्यायालय द्वारा जारी प्रमाण पत्र के आधार पर ही ऐसी राशि दी जाना चाहिए। तो पहले हम ये नोटिस भेज दे रहे हैं जिसमें आप सतर्क हो जाएं। बाकी आगे वारिसों द्वारा इस संबंध में क्या है, कोर्ट में कार्रवाई की जाना प्रस्तावित है, अर्थात कार्रवाई करने वाले हैं। अतः निवेदन है कि उक्त मृत खाता धारक के उक्त खाते में जमा उक्त राशि अर्थात मृत व्यक्ति के खाते में जो पैसे हैं या उसका कोई अंश भाग, कोई फिक्स डिपॉजिट उस अकाउंट से लिंक हो, कोई लॉकर है, किसी भी प्रकार का अंश भाग, उसका भुगतान सक्षम न्यायालय द्वारा जारी उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त किए बगैर किसी भी वारिस को न किया जाए। मतलब कि किसी को भी मत करो, न इस छोटे बेटे को करो ना हमको करो, जब तक कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र पेश न कर दिया जाए। तो सूचना जानिए। धन्यवाद। स्थान, दिनांक, अधिवक्ता के साइन और सूचनाकर्ता अर्थात जिसकी तरफ से आप नोटिस भेज रहे हैं उसके साइन। जैसे ही आप ये लीगल नोटिस भेज देंगे, उसके तुरंत बाद आपको ये डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे करने हैं। उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए आवश्यक दस्तावेज, व्यक्ति का मृत्यु प्रमाण पत्र, मृत्यु का समय और स्थान जो कि प्रमाण पत्र में ही लिखा होगा, सभी कानूनी उत्तराधिकारियों के नाम, उनके मृत व्यक्ति के साथ संबंध। तो ये चीजें आपको कोर्ट में दिखानी पड़ती हैं। तो उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए आवश्यक दस्तावेज हैं मृत्यु प्रमाण पत्र जो कि मूल अर्थात ओरिजिनल चाहिए, सभी का पहचान पत्र चाहिए होगा, Aadhaar card, voter ID card या फिर पैन कार्ड। फिर चाहिए होगा राशन कार्ड यदि हो तो। फिर चाहिए परिवार के सदस्यों का नाम और रिश्ता, इसे कहा जाता है समग्र आईडी। परिवार के मुखिया का, जैसे पिताजी का नाम लिखा होगा, पत्नी का नाम लिखा होगा, सभी बच्चों का नाम लिखा होगा। फिर चाहिए शपथ पत्र बीस रुपए के स्टाम्प पेपर पर। स्टेट के हिसाब से राशि चेंज भी हो सकती है, तो आप देख लीजिएगा। तो इतने डॉक्यूमेंट्स आपको इकट्ठे करने हैं पहले। अब ये डॉक्यूमेंट इकट्ठे करने के बाद आप जाएँगे वापस अपने एडवोकेट के पास। फिर एडवोकेट आपका आवेदन तैयार करेंगे उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए कोर्ट से। तो ऊपर आएगा कोर्ट का नाम, न्यायालय श्रीमान व्यवहार न्यायाधीश महोदय वरिष्ठ खंड। अब ध्यान रखिएगा, जिन लोगों ने इंडियन सक्सेशन एक्ट का सेक्शन 372 पढ़ा है उनके मन में आ रहा होगा कि गलत टाइटल लिख दिया। भाई 372 क्या कहता है कि ऐसा प्रमाण पत्र के लिए आवेदन वादी द्वारा या आवेदक द्वारा जिला न्यायाधीश को किया जाएगा, अर्थात डिस्ट्रिक्ट जज को किया जाएगा। और हमने टाइटल में क्या लिखा है? व्यवहार न्यायाधीश, ना कि जिला न्यायाधीश। तो ऐसा क्यों लिखा है, क्या रीजन है इसका? भाई कायदे से तो जिला न्यायाधीश आना चाहिए था। इसका एक रीजन है। रीजन ये रहा आपके सामने। भाई इंडिया की लगभग सभी हाई कोर्ट्स ने ऑर्डर जारी किए हैं कि सक्सेशन का केस जो है वो क्या है, समरी केस है। इतने छोटे केस के लिए जिला न्यायाधीश के पास जाना उचित नहीं होगा। भाई जिला न्यायाधीश हो या अतिरिक्त जिला न्यायाधीश हो, इनके पास इतना समय नहीं है कि ये मर्डर, रेप जैसे या करोड़ों की संपत्तियों के केस छोड़ के ये सक्सेशन सर्टिफिकेट बांटते फिरेंगे। तो ऐसे केस क्यों ना व्यवहार न्यायाधीश वर्ग एक अर्थात सिविल जज सीनियर डिवीजन को सौंप दिए जाएँ। जैसे कि यहाँ पे बॉम्बे हाई कोर्ट का एक ऑर्डर है, इसी प्रकार लगभग हर हाई कोर्ट ने जारी किया है। In exercise of the powers confirmed by section 28A of Bombay Civil Court Act, the High Court has invested all civil judges, senior division, with all the powers of a district judge to take cognizance of any contested proceeding under Indian Succession Act 1925, arising within the local limits of their respective jurisdiction that may be transferred to them by their respective district judges. मतलब कि सिविल जज सीनियर डिवीजन अर्थात व्यवहार न्यायाधीश वर्ग एक, डिस्ट्रिक्ट जज जिला न्यायाधीश की संपूर्ण शक्तियों का प्रयोग करके Indian Succession Act के अधीन क्या है, किसी भी केस का संज्ञान ले सकता है अपने क्षेत्राधिकार ज्यूरिसडिक्शन की लिमिट में रहते हुए। और ये केस उसी व्यवहार न्यायाधीश के सामने पेश किए जाएंगे जिसे जिला न्यायाधीश ने ऐसे केस ट्रांसफर करने को कहा है, उसी व्यवहार न्यायाधीश के सामने ऐसे केस पेश किए जाएंगे। तो इसीलिए हमने क्या है वहां पे, हमने यहाँ पे व्यवहार न्यायाधीश वरिष्ठ खंड सीनियर डिवीजन लिखा है। तो ये हो गए पार्टीज के नाम, ये हो गई माता जी, ये सभी क्या है, संतानें हैं उनकी, और ये वो संतान है जो कि क्या है, पूरी राशि हड़पने के लिए लगा है। तो ये सब हो गए क्या है, आवेदकगण, जो राशि हड़पने के लिए लगा है वो हो गया अनावेदक। अब इसमें आप बैंक को भी अनावेदक बनाएंगे क्योंकि आप बैंक को नोटिस भेज चुके हैं। अब ये बैंक की जिम्मेदारी है कि वो ऐसा कोई भी काम ना करे, लेकिन क्या भरोसा कर भी दे तो, इसलिए बैंक को भी पार्टी बनाना जरूरी है। और तीसरा हो गया सर्वसाधारण। सर्वसाधारण अर्थात वो तमाम लोग शहर के जिन्हें इस बात से तकलीफ है कि हम पिताजी के अकाउंट के पैसे ले रहे हैं, आ जाओ भैया सबके सब, किसे तकलीफ हो रही है, अब आना हो तो आए कोई, नहीं आना हो तो नहीं आए, खैर आके भी क्या उखाड़ लेगा, किस आधार पे पैसे ले लेगा वो, जब इतने उत्तराधिकारी हैं यहाँ पे ऑलरेडी। फिर आ गया हमारा टाइटल, तो आवेदन पत्र अंतर्गत धारा 372 भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम। अब मैंने सेक्शन यहाँ पे इसलिए नहीं बताया क्योंकि सेक्शन में सिर्फ यही बताया गया है कि आपको क्या-क्या बातें आवेदन में लिखनी है। तो मृत्यु का समय, फिर वो स्थान के बारे में बताना है जहां मृतक का निवास स्थान था या वो किन सीमाओं के भीतर आता है, फिर बताना है मृतक का कुटुंब या उसके नातेदार अर्थात रिश्तेदार और उनका निवास स्थान, फिर यह बताना है कि किस आधार पर आप ये दावा लगा रहे हैं अर्थात आवेदन लगा रहे हैं। प्रमाण पत्र के अनुदान के लिए या यदि वह अनुदत्त किया गया है तो उसकी विधि मान्यता के लिए इस अधिनियम की धारा 370 या किसी अन्य उपबंध के अधीन या किसी अन्य अधिनियमिति के अधीन किसी अड़चन का अभाव। अर्थात धारा 370 में यह बताया गया है कि जब सरकार का किसी शेयर या डिवेंचर में डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट हो तो यहाँ यह स्थितियां बताई गई हैं कि कब उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जारी नहीं किया जाएगा। यह बताया गया है धारा 370 में। किस चीज के लिए प्रमाण पत्र के लिए आवेदन किया जा रहा है, वे ऋण, प्रतिभूतियां, तो उसके बारे में बताना है। सबसेक्शन 2 में बताया गया है कि यदि कोई व्यक्ति अर्जी अर्थात आवेदन में ऐसा कोई प्राक्कथन अर्थात अभिवचन करता है जिसके बारे में उसे पता है कि वह मिथ्या अभिवचन कर रहा है या साक्ष्य दे रहा है, जैसे कि आवेदकगण क्या है, नकली आधार कार्ड पेश कर दें फर्जी बना के, या फिर नकली डेथ सर्टिफिकेट बनवा लें वो पेश कर दें कोर्ट में, या फिर कोई भी फर्जी डॉक्यूमेंट बनवा के कोर्ट में पेश कर दें, और उन्हें इस बात का ज्ञान है या विश्वास है कि ये दस्तावेज फर्जी है। भाई हो सकता है किसी ने बनवा के रख दिया हो और किसी दूसरे व्यक्ति ने यह समझ के कि यह असली है उसे कोर्ट में पेश कर दिया हो, तो यह भी हो सकता है। लेकिन यदि पता है कि यह दस्तावेज फर्जी है या ऐसी कोई बात कही गई है वह मिथ्या है और फिर भी वह व्यक्ति ऐसा करता है, तो ऐसा माना जाएगा कि उसने भारतीय दंड संहिता की धारा एक के अधीन अपराध किया है। और फिर सब सही है तो ऐसा प्रमाण पत्र क्या है, ऋण या किन्हीं ऋणों की बाबत क्या है दिया जा सकेगा। तो धारा तीन सौ बहत्तर भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम के अंतर्गत ही क्या है, उत्तराधिकार प्रमाण पत्र के लिए आवेदन किया जाता है। तो आवेदक गण की ओर से निम्न निवेदन है। तो आवेदक गण अर्थात ये लोग, और क्या है, अनावेदक क्रमांक एक। अनावेदक क्रमांक एक कौन हो गया, ये हो गया छोटा बेटा जो राशि हड़पने के लिए लगा है। तो आवेदक गण तथा अनावेदक क्रमांक एक के पिता अजय, ये हो गए निवासी, का स्वर्गवास दिनांक इतनी तारीख को इतने बजे इतने वर्ष की आयु में वृद्धावस्था में हो गया है। मैंडेटरी है बताना, सेक्शन में भी लिखा है, समय बताओ किस तारीख को मर गए थे, कितनी एज में मरे, सब बताना पड़ेगा। मृत्यु कैसे हुई थी, तो वृद्धावस्था और बीमारी की वजह से उनकी क्या मृत्यु हो गई थी। सेकंड में क्या बताया, जैसा कि हमने नोटिस में बताया था पहले पैरा में, ऊपर का एक नया पैरा बस इतना जोड़ा है कि मृत्यु कैसे हुई थी, क्योंकि ड्राफ्टिंग क्या है अकॉर्डिंग टू सेक्शन चलेगी। तो अनावेदक क्रमांक दो कौन हो गया, ये बैंक हो गई, बैंक को पार्टी बनाया हमने। तो अनावेदक गण में अनावेदक क्रमांक दो कौन है, बैंक है। तो यह कि अनावेदक क्रमांक दो बैंक में मृतक व्यक्ति का खाता है और उस खाते में क्या है, इतने पैसे हैं, ये हमको इस दिनांक को पता चला था, जो कि अनावेदक क्रमांक दो ने ही बताया था जब उनसे पूछा गया कि खाते में कितने पैसे हैं। अब जो आवेदक गण है और अनावेदक क्रमांक एक, ये क्या है, मृतक के प्रथम श्रेणी के उत्तराधिकारी हैं। अब प्रथम श्रेणी के उत्तराधिकारी कौन होते हैं, बड़ी बारीक चीज है समझने के लिए, इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाएंगे कभी। कई लोग इसी में केस हार जाते हैं, उनको पता ही नहीं होता कि प्रथम श्रेणी के उत्तराधिकारी कौन होते हैं। खैर समझेंगे इसको कभी बाद में। अब यहाँ से हमारी मेन ड्राफ्टिंग चालू होगी कि जो छोटा भाई था वो नॉमिनी कैसे बन गया। तो मृतक को क्या है, उसने झूठा विश्वास दिलाकर धोखाधड़ी कर उक्त बैंक खाते के नॉमिनी के रूप में पूर्व में जो नाम दर्ज था, स्वाभाविक सी बात है भाई, हस्बैंड जो है अपनी पत्नी को ही नॉमिनी बनाएगा या फिर बच्चों को बनाएगा तो बराबर बराबर देगा। अब छोटे नवजात बच्चे की स्थिति और वृद्धावस्था की स्थिति दोनों एक सी होती हैं। कहने में तकलीफ हो रही है लेकिन सच बात है भाई, एक बुजुर्ग व्यक्ति का दिमाग एक बच्चे की तरह हो जाता है जब एज क्या है ज़्यादा हो जाती है, चीज़ें भूल जाते हैं, चलते फिरते नहीं बनता तो खुद की स्थिति पर ही क्या है चिढ़ होने लगती है, दिखना बंद हो जाता है, उठते बैठते भी नहीं बनता, ऐसी स्थिति हो जाती है वृद्धावस्था में। तो इसी स्थिति का फायदा उठाकर झूठा विश्वास दिलाकर धोखाधड़ी कर बैंक खाते में क्या है नॉमिनी बन गया और पहले जिसका नाम दर्ज था नॉमिनी के रूप में वो निरस्त करवा दिया और स्वयं का नाम दर्ज करवा लिया। अब ये नॉमिनी जो बना है उसी के आधार पर क्या है पूरी राशि हड़पना चाहता है, लेकिन इसको अकेले को कैसे मिल सकती है, क्योंकि विधिक वारिस भी हैं, अर्थात और भी बच्चे हैं, पत्नी है, इसलिए उक्त राशि क्या है संयुक्त तय, मतलब एक साथ दे दो या सबको अलग अलग बांट दो, मतलब कि ये पत्नी सात बच्चे यहाँ पे हो गए और बच्चा ये हो गया, सबके अलग अलग हिस्से कर दो, उसमें से सबको बराबर बराबर मिलनी चाहिए। यह कि आवेदक गण क्रमांक एक से तीन ने इस संबंध में अनावेदक क्रमांक दो के समक्ष दिनांक को लिखित आपत्ति दर्ज कराई थी, जो हमने नोटिस भेजा था। इसी डेट को क्या है, जो मृत व्यक्ति है उसके खाते का स्टेटमेंट भी प्राप्त किया था, जो कि सर्टिफाइड लिया था बैंक से। और इसी तारीख को अनावेदक क्रमांक दो अर्थात बैंक द्वारा यह बताया गया कि भैया ठीक है, सक्षम न्यायालय से उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जारी कराकर प्रस्तुत किया जाए, उसके बाद ही विधिक वारिसों को उक्त राशि का भुगतान किया जा सकता है। इसीलिए हम यह आवेदन पत्र प्रस्तुत कर रहे हैं। तो बैंक वालों ने क्या है, कह दिया कि ठीक है भैया, आपत्ति है तो हम नहीं दे रहे नॉमिनी को, जब तक कि क्या है सक्सेशन सर्टिफिकेट पेश नहीं किया जाता, अर्थात उत्तराधिकार प्रमाण पत्र पेश नहीं किया जाता वारिसों के द्वारा। सिक्स्थ पैरा में क्या है, थोड़ी सहानुभूति भी लेनी पड़ेगी, थोड़ी बातें भी करनी पड़ेंगी। तो मृतक ने क्या है, अपनी मृत्यु के पूर्व आवेदक क्रमांक दो अर्थात बड़े बेटे को और बाकी सभी आवेदक गण को यह बात कही थी कि उसके खाते में क्या है, पैसे जमा है, उसके जीवन भर की कमाई है वो, और यह राशि वो क्या है, अपनी पत्नी के शेष जीवन के लिए देना चाहता है। अब पिताजी ने यह बात कह दी थी पहले मरने के, इसलिए आवेदक गण अपने पूर्वज अर्थात पिता की अंतिम इच्छा अनुसार उस राशि को आवेदिका क्रमांक एक, आवेदिका क्रमांक एक कौन है, माता अर्थात मृतक की पत्नी। तो सभी आवेदक गण कह रहे हैं कि हमको अपने पिता की इच्छा पूरी करनी है, हमें उसमें से एक रुपया भी नहीं चाहिए, पूरे पैसे क्या है माता जी को दे दो। इसलिए अंतिम इच्छा के अनुसार उक्त राशि क्या है आवेदक क्रमांक एक के खाते में जमा करनी चाहिए। अब थोड़ी सी क्या है बुराई भी कर दी, बुराई क्या है, जो फैक्ट वाली बात सही बात है वही तो लिखेंगे, तो सही बात की बुराई करने में क्या दिक्कत है। तो लिख दिया यहाँ पर कि वो छोटा बेटा है, ये ना तो मिलने आया कभी, ना ही कभी हालचाल लिए, और जो माता है ना ही उसके भरण पोषण की कोई व्यवस्था की इसने कभी। जो आवेदिका क्रमांक आठ है वो भी अपने पति से अलग होकर क्या है माता के पास रह रही है तीन साल से। तो ये अनावेदक क्रमांक एक अर्थात छोटा बेटा कभी हालचाल लेने तो आया नहीं इनके, ना ही इनके भरण पोषण की कोई व्यवस्था की इसने आज तक। तो फिर पैसों पे किस अधिकार से ये क्लेम कर रहा है, नॉमिनी कैसे बन गया? और जिस मकान में माता रह रही है और ये छोटी बहन, उस मकान से भी उनको निकाल कर क्या है वो मकान भी हड़पना चाहता है। अब वो तो आवेदक क्रमांक दो है और तीन है जो लड़के हैं, वो कर रहे हैं व्यवस्था, जिससे माता की और छोटी बहन की क्या गुजर बसर चल रही है। सेवंथ, अब चूँकि क्योंकि मृतक व्यक्ति जो था उसके टोटल नौ विधिक वारिस हैं, एक पत्नी और आठ बच्चे, जो कि क्या प्रथम श्रेणी के उत्तराधिकारी हैं और यही लोग क्या है राशि प्राप्त करने के भी अधिकारी हैं। इसलिए उक्त जमा राशि के नौ बराबर भाग कर नौवां भाग अनावेदक क्रमांक एक को प्रदान कर दिया जाए। मतलब जितने भी पैसे हैं खाते में उसके टोटल नौ हिस्से कर दो। ये आठ आवेदक गण हो गए, माता हो गई और सात बच्चे हो गए, टोटल हो गए आठ। और ये छोटा लड़का है, एक नौवां हिस्सा इसका कर दो। मतलब हम ये भी नहीं कह रहे कि इसे मत दो, लेकिन पूरा ही इसे दे दो, ये भी क्या बात हुई। तो इसका जो हिस्सा है उस खाते की राशि में से इसे इसका ही हिस्सा दिया जाए और सबको बराबर पैसे बांटे जाएँ। एक ऑप्शन तो ये हो गया, या फिर जितने भी पैसे हैं इसका हिस्सा इसे दे दो और इन सब के जितने भी हिस्से हैं वो क्या है माता के खाते में ट्रांसफर कर दो वो पैसे। यही बात हमने बोली है कि नौवां भाग क्या है अनावेदक क्रमांक एक को प्रदान किया जाए और शेष आठ भाग जो बचे हैं आवेदक गण के, वो आठों हिस्सों की क्या है जो राशि है वो आवेदिका क्रमांक एक अर्थात माता के खाते में, जो कि इसी बैंक में मौजूद है, अनावेदक क्रमांक दो और खाता नंबर ये है, वो बाकी राशि क्या है, माता के खाते में ट्रांसफर कर दी जाए। अब आता है वाद कारण कि विवाद कब स्टार्ट हुआ। भैया दस तारीख को हमको पता चला कि ये नॉमिनी बन गया है और पैसे हड़पना चाहता है, उसी दिन से वाद कारण स्टार्ट हो गया। फिर आ गया टाइम लिमिट में है कि नहीं आवेदन, तो बिल्कुल टाइम लिमिट में है। फिर आता है अगला पैरा कोर्ट फीस के लिए, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है तो इसको पूरा पढ़ना पड़ेगा। यह कि आवेदकगण इस आवेदन पत्र पर वर्तमान में दस रुपए न्याय शुल्क संलग्न कर आवेदन पत्र पेश करते हैं। जो हमने आवेदन पत्र पेश किया था इस पे हमने कोर्ट फीस अभी कितनी लगाई है, ये टिकट लगी है दस रुपए की, लेकिन ऐसा नहीं है, अभी आप दस रुपए लगा रहे हैं, लेकिन जैसे ही उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा उसके पूर्व ही क्या है, जो न्याय शुल्क देय होगा वह सभी पक्षकारों द्वारा दे दिया जाएगा, अर्थात आवेदकगण द्वारा दिया जाएगा। जब भी माननीय न्यायालय द्वारा इस संबंध में आदेश किया जाएगा, आवेदकगण अपने भाग की राशि पर आदेशानुसार न्याय शुल्क अदा कर देंगे। उक्त जमा राशि पांच लाख सतहत्तर हजार पांच सौ सड़सठ रुपए अस्सी पैसे के नौ बराबर भाग करने पर एक भाग, मतलब जब नौ हिस्से होते हैं तो एक हिस्सा कितने का होता है, चौसठ हजार एक सौ चौहत्तर रुपए बीस पैसे का, और आठ भाग कितने हो गए, पांच लाख तेरह हजार तीन सौ तिरानवे रुपए साठ पैसे। जो छोटा बेटा है उसका हिस्सा इसमें से घटा दिया टोटल राशि में से, उसका हिस्सा हटाने के बाद कितने हो रहे हैं, आठ हिस्से इतने हो रहे हैं। तो कोर्ट जैसा भी सर्टिफिकेट जारी करेगी उसके हिसाब से बाद में क्या है, कोर्ट फीस अदा कर दी जाएगी। ध्यान रखिएगा हर जगह कोर्ट फीस क्या है अलग अलग चलती है हर स्टेट में, तो आपको देखनी पड़ेगी कि आपके स्टेट में कोर्ट फीस कितनी चल रही है। अब जैसे कि यहाँ पे क्या है कि जब पैसे क्या है पच्चीस हजार रुपए से ज्यादा हो तो पच्चीस हजार रुपए से अधिक हो तो चार प्रतिशत अर्थात फोर परसेंट, और भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम की धारा तीन सौ छिहत्तर के तहत क्या और भी रिलीफ मांगे गए हैं तो वहां पर छह परसेंट। जब पचास हजार रुपए से ज्यादा हो किंतु पांच लाख से अधिक ना हो, वहां पे क्या है पांच प्रतिशत अर्थात फाइव परसेंट लगेगी। और जहां पर क्या है तीन सौ छिहत्तर के तहत फिर से और रिलीफ मांगे जाते हैं, विस्तारित किया जाता है, तो फिर वहां पर क्या है बारह परसेंट हो जाएगी। और जब पांच लाख रुपए से अधिक हो फिर भले कितनी हो जाए, वहां पे क्या है चौबीस हजार दो सौ पचास रुपए। अब यदि एक लाख रुपए से अधिक है तो छह परसेंट हो जाएगा फिर, और फिर और रिलीफ मांगे गए हैं तीन सौ छिहत्तर के अधीन तो वहां पे क्या है फिर बारह परसेंट। इस प्रकार कोर्ट फीस जितनी भी रकम हो आपको कोर्ट फीस देनी पड़ेगी। तो फिर बाद में क्या है कोर्ट फीस अदा कर दी जाएगी। अब वादकरण कहां उत्पन्न हुआ? वादकरण जहां उत्पन्न हुआ इसलिए आवेदकगण इस आवेदन पत्र के न्यायिक निराकरण की वैधानिक क्षेत्राधिकारिताएं इस माननीय न्यायालय को प्राप्त है। और फिर ट्वेल्थ, आवेदकगण इस आवेदन पत्र के समर्थन में दस्तावेज सूची आ अनुसार दस्तावेज प्रस्तुत करते हैं। आपको एक दस्तावेज सूची भी बनानी पड़ेगी जो कि ये रही। अब इसमें आप डॉक्यूमेंट पेश करेंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाएंगे, डेथ सर्टिफिकेट लगाएंगे, समग्र आईडी, सभी का आधार कार्ड, राशन कार्ड हो तो वो लगा दीजिए, समग्र आईडी लगा दीजिए, और कोई डॉक्यूमेंट पेश करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। और इस प्रकार आपको लिखने पड़ेंगे नंबर वाइज।
यह कि आवेदकगण द्वारा यह आवेदन पत्र दो प्रतियों में मैं शपथ पत्र के नियमानुसार प्रस्तुत है। एक हो गई ओरिजिनल कॉपी जो ये हम अभी पढ़ रहे हैं। अब ये क्या है, दो प्रतियों में अर्थात दो कॉपीज में देनी पड़ेंगी। ओरिजिनल क्या है, कोर्ट की फाइल में लग जाएगी, और ये दो क्या है, इनके लिए होती हैं, अपोजिट पार्टीज के लिए अर्थात अनावेदक गण के लिए। इसे कोर्ट नोटिस भेजेगी जैसे ही हम ये आवेदन पेश कर देंगे, और इसे पार्टी बनाया है तो फिर क्या है, कोर्ट इसे भी नोटिस भेजेगी। तो वो दो कॉपीज क्या है, इनके लिए ही हैं, देनी पड़ती हैं, क्या करें, कानून है। और लास्ट में आती है प्रेयर। अतः माननीय न्यायालय से निवेदन है कि न्याय हित में आवेदक गण के पक्ष में और अनावेदक गण के विरुद्ध निम्नलिखित अनुसार उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जारी किया जाए कि आवेदक गण मृतक के वैधानिक उत्तराधिकारी होकर प्रथम श्रेणी के वारिस हैं और मृतक का जो खाता है उसकी जो राशि है या कोई अन्य अंश भाग है, अन्य कोई राशि, वो नियमानुसार क्या है इन सभी को दी जाए और अभी तक उस पर जो ब्याज मिलना चाहिए था वह भी दिया जाए। भाई केस चलेगा छह महीने सात महीने, अब पाँच लाख रुपए पे कितना परसेंट ब्याज मिलेगा आपको, तो वो भी दो भैया। तो जो भी कोई अन्य राशि भुगतान योग्य निकलती है उन समस्त राशियों का क्या है भुगतान प्राप्त करने के आवेदकगण वैधानिक अधिकारी हैं, अर्थात विधि अनुसार अधिकारी हैं। उक्त वर्णित राशि अर्थात जो ये राशि बैंक खाते में थी मृतक के, उस राशि का भुगतान क्या है आवेदक क्रमांक एक को कर दिया जाए। कैसे किया जाए? अनावेदक क्रमांक दो अर्थात जो बैंक है पत्नी का ये खाता नंबर है इसमें ट्रांसफर किया जाए, या फिर नहीं कर पा रहे तो जो भी तरीका है अन्य उससे दो, हमको पैसे चाहिए, सब बात। नहीं तो यहीं फंस गए, ट्रांसफर ही नहीं हो पा रहा है कि रिलीफ तो इनने सिर्फ ट्रांसफर करने की मांगी थी, नहीं हमने ट्रांसफर करने की तो मांगी है, अन्य जो भी हो ऐसे नहीं कर पा रहे तो ऐसे कर दो, करो। लेकिन आखिरी में आएगा क्या है, स्थान, दिनांक, सभी आवेदक गण के साइन आ जाएंगे यहाँ पर। फिर एक किसी आवेदक का सत्यापन करवाया जाएगा, कोई भी एक आवेदक हो सकता है। खासकर ऐसी स्थिति में क्या है जो पुरुष रहता है, जैसे बड़ा बेटा है तो इसके द्वारा सत्यापन करवा दिया गया, क्योंकि बार बार कोर्ट कहाँ बुलाओ सबको, एक कोई आता रहे। यदि किसी प्रकार की साक्ष्य होनी है, गवाही होनी है, तो फिर सब आ जाएंगे। और इसके साथ साथ आपको देना पड़ेगा एक एफिडेविट, शपथ पत्र। तो उसी बड़े लड़के का क्या है, एफिडेविट दे दिया गया कि एक आवेदन पत्र धारा तीन सौ बहत्तर भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम का पेश किया गया है। उस आवेदन में क्या है, संपूर्ण तथ्य इस आवेदक के क्या है निजी ज्ञान से और इसे प्राप्त जानकारी के अनुसार सत्य व सही है, और मैं अर्थात आवेदक यह शपथ पत्र उक्त वर्णित आवेदन में उल्लेखित संपूर्ण तथ्यों की सत्यता के समर्थन में घोषित करता हूं। और फिर एफिडेविट का भी सत्यापन। तो यहां पर हो गया केस तैयार। अब सभी के साइन करवा के और इसे नोटरी करवा के आप इसको करेंगे कोर्ट में पेश।
सिविल जज क्लास वन अर्थात वरिष्ठ खंड को पेश किया जाएगा। वो चेक करेंगे, जैसे ही वो मार्क कर देते हैं कि हाँ हर चीज़ पूरी है, सही है, उसके बाद ये चला जाएगा दर्ज होने के लिए, केस नंबर जारी हो जाएगा। अब जैसे ही केस नंबर जारी होता है, आप तलवाना देंगे। तलवाना क्या होता है, कैसे दिया जाता है, इस वीडियो में बताया गया है, आप चाहे तो वीडियो देख सकते हैं। जैसे ही तलवाना दे दिया जाएगा, नोटिस जारी हो जाएगा अनावेदकगण को। अनावेदकगण कौन कौन है? ये छोटा बेटा और बैंक। और सर्वसाधारण के लिए आपको क्या है, पेपर में इश्तेहार देना होगा, ये बात भी ध्यान रखिएगा। सर्वसाधारण क्या है, पब्लिक हो गई पूरी शहर की। अब भैया लाखों लोग रहते हैं शहर में, तो सबको थोड़ी नोटिस बांटते फिरेंगे कि हम हमारे पिताजी के पैसे निकलवाने वाले हैं खाते से, आपको दिक्कत हो तो आप आ जाओ भैया। ये क्या बात हुई। ऐसी स्थिति में पेपर में क्या है, इश्तेहार जारी करवाया जाता है कि ये व्यक्ति है, इसकी मृत्यु हो गई है और ये लोग अर्थात ये आवेदक गण ये क्या है, क्लेम कर रहे हैं इस राशि पर। जिस किसी को भी दिक्कत हो न्यायालय में इस तारीख को इतने बजे हाजिर होकर अपनी आपत्ति दर्ज कराए और अपना पक्ष रखे। इस प्रकार से क्या है, पेपर में छपवा दिया जाता है। अब आती है टाइम लिमिट। तो उत्तराधिकार प्रमाण पत्र के मामले में 45 दिनों के लिए एक समाचार पत्र नोटिस जारी किया जाता है। इस तरह के विज्ञापन से आपत्ति रखने वाला कोई भी व्यक्ति विरोध दर्ज करा सकता है। अर्थात जब नोटिस का प्रकाशन पेपर में कर दिया जाता है तो प्रकाशन के दिन से 45 दिन का समय रहता है किसी व्यक्ति के पास कि वह उसमें अपनी आपत्ति दर्ज करा सके। जिस दिन पेपर में प्रकाशन हुआ उस दिन से लेकर 45वें दिन तक। भैया जिसको आपत्ति है आ जाओ, नहीं है तो कोई बात ही नहीं। अगर कोर्ट को कोई आपत्ति नहीं मिलती तो वह उत्तराधिकार प्रमाण पत्र की प्रक्रिया चालू कर देती है और तथ्यों को सुनने के बाद, सभी चीज़ों को देखने के बाद दस्तावेजों को प्रमाण पत्र जारी कर दिया जाता है। यह प्रक्रिया पाँच से सात महीने ले सकती है, यह बात ध्यान रखिएगा। कई बार तो एक साल भी लग जाता है। तो ऐसा नहीं है कि आज चले गए कोर्ट में, ये ऊपर जो एप्लीकेशन बनाई थी हमने पेश कर दी और अगले दिन आपको प्रमाण पत्र मिल जाए, तो ऐसा नहीं है। पूरी कार्रवाइयाँ होगी, प्रोसीडिंग्स होगी, उसके बाद इतना समय आमूमन लग जाता है। और जब प्रमाण पत्र जारी कर दिया जाता है सभी कार्रवाई के बाद, तो उसके परिणाम स्वरूप क्या है, किसी भी संभावित नुकसान को कवर करने के लिए न्यायाधीश आवेदक या आवेदक गण से जमानत प्रदान करने की मांग करेंगे। अर्थात आप बॉन्ड भर दीजिए भैया, ये पाँच लाख सतहत्तर हजार रुपये, इतने रुपए का आवेदक गण जो क्लेम कर रहे हो आप, आप बॉन्ड भर दीजिए भैया इतने रुपए का, कि बाद में पता चलता है कि आपने कोई छल कपट किया है, तो इतने रुपए की राशि भविष्य में आपसे वसूली जा सकती है। किनसे? इन आवेदक गण से। तो ये सभी क्या है, बॉन्ड भर के देंगे। तो कोर्ट ऐसे क्या है, बॉन्ड भी भरवा लेती है। पता चला कि बाद में कोई और उत्तराधिकारी भी आ गया, वो कह रहा हमें तो मिले ही नहीं पैसे, इसलिए कोर्ट क्या है, बॉन्ड भरवा लेती है।
और लास्ट में जब आप ये बॉन्ड भर देते हैं तो आपको क्या है, उत्तराधिकार प्रमाण पत्र अर्थात सक्सेशन सर्टिफिकेट आपको दे दिया जाता है। ये सर्टिफिकेट को आप क्या है, बैंक में लेके जाते हैं और फिर बैंक उस सर्टिफिकेट के आधार पर जैसा भी उस सर्टिफिकेट में लिखा होगा उसी प्रकार से वो बैंक खाते की राशि ट्रांसफर कर दी जाएगी। किसी प्रकार का कोई शेयर है, कुछ भी हो, कुछ भी अर्थात सिर्फ चल संपत्ति होनी चाहिए। अचल संपत्ति में कभी क्या है, उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जारी नहीं किया जाता, सिर्फ चल संपत्ति के लिए ही जारी किया जाता है। अब सवाल यह आ रहा होगा मन में कि कोर्ट की पूरी प्रक्रिया बता दी, लेकिन ये कहीं नहीं बताया कि किस धारा, किस सेक्शन के अंतर्गत क्या किया गया है। तो इसका भी एक रीज़न है और वो रीज़न ये है कि भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम की धारा 372 की उपधारा 1 स्टार्टिंग में ही यह कह रही है कि ऐसे प्रमाण पत्र के लिए आवेदन सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के द्वारा दिया जाएगा। अर्थात भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम के अंतर्गत जो भी कार्रवाइयाँ होंगी या जो भी केस लड़े जाएंगे, उनमें प्रक्रिया जो अपनाई जाएगी वह अपनाई जाएगी सिविल प्रक्रिया संहिता, सिविल प्रोसीजर कोड की। यह स्पष्ट यहाँ पे स्टार्टिंग में ही दिया गया है, क्योंकि भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम के अंतर्गत जो केस आते हैं वे क्या है, सिविल प्रकृति के होते हैं। और यदि किसी भी एक्ट में अलग से प्रक्रिया नहीं बताई गई है तो उस एक्ट अर्थात अधिनियम में जो प्रक्रिया अपनाई जाएगी वह सिविल प्रक्रिया संहिता के अनुसार ही अपनाई जाएगी। और इस प्रक्रिया पर हम ऑलरेडी ये वाला वीडियो बना चुके हैं। तो ड्राफ्टिंग आपको ऐसे करनी है, स्टार्टिंग का जो प्रोसेस है वो ये अपनाना है, और फिर आप ये वीडियो देख लीजिए, इसमें पूरी प्रोसेस बताई गई है कि किस धारा, किस आदेश, किस नियम के अंतर्गत क्या कार्रवाई होती है। तो इस प्रकार भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम की धारा 372 के अंतर्गत कोर्ट से सक्सेशन सर्टिफिकेट अर्थात उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए आवेदन दिया जाता है और प्रक्रिया जो अपनाई जाती है वह सिविल प्रक्रिया संहिता की अपनाई जाती है। इसकी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दी गई है, वहां जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा, कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करिएगा, आपकी वहां पर पूरी हेल्प की जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं एडवोकेट Priyank Dhimole आप सभी से विदा लेता हूं। Thank you so much.